इफिसियों के नाम पॉलूस प्रिवीत की पत्री तीसरा अध्याय इसी कारण मैं पॉलूस जो तुम अन्य जातियों के लिए मसी इश्य का बंधुआ हूँ यदि तुमने परमेश्वर के उस अनुग्रह के प्रबंध का समचार सुना हो जो तुमारे लिए मुझे दिया गया अर्थात यह है कि वह भेद मुझ पर प्रकाश के द्वारा प्रगट हुआ जैसा मैं पहले संच्छेप में लिख चुका हूँ जिस से तुम पढ़कर जान सकते हो कि मैं मसी का वह भेद कहां तक समचता हूँ जो और और समयों में मनुश्यों की संतानों को ऐसा नहीं बताया गया था जैसा कि आत्मा के द्वारा अब उसके पवित्र प्रेदतों और भर्षदक्दाओं पर प्रगट किया गया है अर्थात यह है कि मसी इश्यू में सुसमचार के द्वारा अन्य जाती लोग मिरास में साजी और एक ही देह के और पृतिग्या के भागी हैं। मसी के अगम्य धन का सुसमचार सुनाओं। और सब पर यह बात प्रकाशित करूं कि उस भेत का प्रभंध क्या है जो सब के स्रजनहार परमेश्वर में आदी से गुप्त था। उस पर विश्वास रखने से हियाव और भरोसे से निकट आने का अधिकार है। इसलिए मैं बिंती करता हूँ कि जो क्लेश तुम्हारे लिए मुझे हो रहे हैं उनके कारण हियाव न छोड़ो क्योंकि उन में तुम्हारी महिमा है। मैं इसी कारण उस पिता के सामने घुटने देखता हूँ जिस से स्वर्ग और प्रत्वी पर हर एक घराने का नाम रखा जाता है। कि वह अपनी महिमा के धन के अनुसार तुम्हें यह दान दे कि तुम उसके आत्मा से अपने भीतरी मनुशत्व में सामर्थ पाकर बलवन्थ होते जाओ। और विश्वास के द्वारा मसी तुमारे हिर्दय में बसे कि तुम प्रेम में जड़ पकड़कर और नेव डालकर सब पवित्र लोगों के साथ भली भाति समझने की शक्ति पाओ। कि उसकी चोड़ाई और लंबाई और उचाई और गहराई कितनी है। और मसी के उस प्रेम को जान सको जो ग्यान से परे है कि तुम परमेश्वर की सारी भरपूरी तक परिपूर्ण हो जाओ। अब जो ऐसा सामर्थी है कि हमारी बिंती और समझ से कहीं अधिक काम कर सकता है। उस सामर्थ के अनुसार जो हम में कारे करता है कलीसिया में और मसी इश्य में उसकी महिमा पीड़ी से पीड़ी तक युगान युग होती रहे। आमीन।